और तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं। के लिए जैपरदा को आप देख पा रहे हैं। आज शुश्मादीदी इस दुन्या में नहीं है। यह यकीन नहीं हो रहा है। देली के मुख्यमंत्री से लेकर उन्होंने विधेश मंत्री तक जिस तरह उन्होंने काम किया है, देश के लिए सेवा किये हैं। और लोग भूल नहीं सकते हैं। आज मैं अभी दो मेने पहले मैं इसी दफतर में उनको मिली थी। और इतने प्यारे और इसने भाव से मुझे मिली थी। और अभी भी मुरे को उनका चहरा और उनके मुस्कुराहट मेरे आखों के सामने है। मैं एकी बात कहना चाहते हैं कि वो माँ भी है, बेहन भी है। पकता भी थी। उनके भाशन सुनते हमने पार्लमेंट में बड़े हुए है, और पार्लमेंट में उनके प्रेजना मिली है, हमें किस आज़ा आने मिली है, और आखरी किस्सा को याद हो, बाचीता या कुछ आप साजा कहा है। कि दो मेने पहले मैं इसे दफतर में मिली थी, तो मुझे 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 मिली और मुझे धायर और हिम्मत दी थी, कि जया, आपको कोई विरोध नहीं कर सकते हैं, हम हैं आपके सामने, और वही बात, वही मेरे कारों में गूंज रहे हैं. We lost a great, honest, remarkable leader. It is a great loss, हमारे पार्टी के लिए भी और देश के लिए भी. स्वराज के पार्थिव शरीर के दर्शन कर पाएंगे? सुस्मा जी से किस तरीके से आप जुड़ी हैं, किस तरीके से connected हैं, कभी मुलाकात हुई थी आपका नाम क्या है? मेरा नाम से व्यादो है, मैं जेन्यू से हूँ, मैं रिसर्च स्कॉलर हूँ. क्या कहना चाहेंगे? सुश्मा जी कि निदन क्या कहना चाहेंगे? मैं अपना सोक प्रकट करना चाहता हूँ, देश ने एक बहुत ही अभूत पूर्व नेता खोया है, और एक ऐसी महिला को खोया है, जिसके जो देश की विविन महिलाओं को उनके इस तर से जोड़ती. ठीक है, ये जेनियू से हैं, ये दूर्दराज के लोग कारकरता यहां पर ही कठा हुए है, और बड़ी संख्या में तादार ये संख्या जो है, वो लगातार बढ़ती जारी है कारकरता हों की, कई नेता जो हैं, अंदर हैं, हौल के अंदर हैं, वो अंतिम दर्शन कर रहे ह हैं, लेकिन जो कारकरता हैं, जब वहां से भीड कुछ कम होगी, हौल के अंदर से, इसके बाद कारकरता अंदर जाएंगे, तो यहां पर लोग अपने व्यक्तिकट जो अनुभाव हैं, सुस्मा जी के साथ में, जिस तरीके से उनका जुडाव है, जो भी उनका का संबंद रहा है, वो लोग साजह कर रहे हैं,